प्रणाम नमस्कार बहुत स्वागत है आपका उस कारिक्रम में जिसका नाम है हे प्रभु आनद दादा और आज इस कारिक्रम में एक बहुत ही ऐसे विशय पर हम बात कर रहे हैं जिसका उलेख या जिक्र भी आज के दौर में तो मैं कम सुनता हूं पुन्य और पाप की चर्चा तो बहुत हो जाती है लेकिन धर्म की भी खूब होती है लेकिन इसकी चर्चा कम होती है कि अधर्म क्या है क्या है वो सबकुछ जो विधर्मी करते हैं या जो अधर्मी करते हैं और क्या है एक तो व्याख्या सीधी सरल समझ में आती है कि धर्म के विरुद्ध जो है वो विधर्म है, धर्म के प्रतिकूल जो भी आचरण है, वो विधर्मी आचरण है, लेकिन क्या इसको समझना बहुत सरल है, कि क्या विधर्म है और कब हम धर्म के रास्ते से अलग होकर विधर्म की तरफ चले जाते हैं। गीता एक गाइड बुक तो है ही हमारे लिए और निश्चत तौर पर जो हमारे विद्वान वक्ता हैं, प्रोफेसर डॉक्टर सुरेंद्र बिहारी गुस्वामी भगवत गीता के अध्यता हैं, तो निश्चत तौर पर साधिकार गीता के दर्शन से वो हमें बताएंगे ही, लेकिन इस प्रशनों को समझने की जिग्यासा मेरे मन में भी है और निश्चत तौर पर आपके मन में भी होगी, तो चलिए सीधे रुक करते हैं, प्रोफेसर डॉक्टर सुरेंद्र बिहारी गुस्वामी जी का, जिन से हम जानेंगे मानस मर्मग के भगवत गीता के अध्य है, आज आपने गीता में भगवान कृष्ण के द्वारा कही हुई, उस अमर उक्ति को अपने चिंतन में ले लिया है, जो गीता में उन्होंने कहा है, यदा यदा ही धर्मर्शा के लानिर भवत भार्वत, अभित आनम अधर्मर्शत अधात्मानम यदामा, जहां पर जहां मानवता खत्म हो जाती है, जहां परकिती ब्रह्म से विरक्त हो जाती है, आप कोई भी एसा चरवование करते हैं जिसमें प्राकिति और भंव का समायोजन नहीं थादर्म मुझा झाख다. जैसे उस्ट शरीय जो है प्रकिति के तवारा प्रोदता है रकिति दारा बना हुआ है जड़तत्य। जड़तत्यु में भी चेतना विर्दमान होती है। इसलिए जडवत विरिख्ष पनवते हैं, पल्लेवित पुष्पित होते हैं, उनमें प्रानतत्यु विदमान होता है। लेकिन जड़तत्यु की जडवत अराधमा शुरू आप कर देते हैं और चेतनतत्यु से विरुक्त हो जाते हैं तब आप अधर्म में होता है। तब आपकी सारी प्रक्रियाएं अधर्म में होते हैं। आप एक चिंतन समझें। एक इश्वर्न है। मुझे तो ध्यान आता है, नानक देव ने तो कहा ही है सबका मालिक एक उन्होंने एक इश्वर की तरफ इंगित किया। अधर्म इंगित का इसले अधर्म संसार में सब प्राणियों को भी नाया है। आप इसको भी मानते हो जिसको भी मानते हो आप मानते हों इस न् अब आपने देखा दूसरा वैसा नहीं मानता है और जैसे ही उसने आपको अपने से भेद रखा या ये बात दिमाग में ला लिए कि हाँ मेरा इश्वर वही है जिसको सब हम मैं मानता हूँ तुम नहीं मानते हो तो तुम अधर्मी हो तो वो तो धर्मी है आप अधर्मी हो ग कोई भी आउतारी पुरुष कोई भी संत पुरुष किसी उस तत्ट ससे आपको विरक रही कर सकते जिस कि उसने अपना धर्म छोड़ दिया, धान रखे मेरी बात को, वैसे ही मनुष्य यदी जो है, मनुष्य भेद करने लग जाए, तो अधर्मी है, जिसमें भेद आ गया, संसार के सब मनुष्य एक है, वो उसको किस स्वरूप से मानते हैं, यह उनकी शद्धा की है, तो परमात्मा कहते हैं, जब वो मेरी बनाई हुई स्वर्ष्टी में भेद को चरम पर पहुचा देता है, तो अधर्मी हो जाता है, वो अधर्मी हो जाता है, तब धर्म की हानी होने लगते हैं, आप किसी को मानते हूं, आप दो हाथ वाले को मानते हूं, आप चार हाथ को नहीं मानता उसके प्रतिएदी आप ठोल दिर्ष्टकोन रखते हैं तो आप अधर्मी हो जाते हैं कि दुरियोधन एग्रेदा सबस्ट दुरियोधन उनको बिलकुल नहीं मानता जो उसको नहीं मानते हैं। तो जहां पर जड़ता हावी हो गई, आपने अपने जीवन को आधार बना लिया, आप मुल्लिवान हो गए। उसमें एक प्रमुक साख़ा है विधर्म, दियान रखिये हैं धर्म का उल्टा नहीं है अधर्म, लेकिन आधर्म आधर्म की शाखा है, विधर्म आड़र्म आप बना लेते हैं। आप एक परिपाटी बिना लिए सुनो जो हमको मान रहे हैं जो हमारे साथ चल रहे हैं वो सब लोग धर्मी है और जो हमको नहीं मान रहे हैं हमारे साथ नहीं चल रहे हैं वो अधर्मी यह आपने बना लिया यह विधर्म है यह विधर्म है फिर आपने उसमें चद्व कर दिय आपने उसमें विच्छे पुत्पन्न कर दिया, एक नए आवरन बना लिया, एक नई पध्धती बना लिया, एक नई प्रक्रिया बना लिया, वही जो अपन कहते हैं, रूडवादी और कुरूती ही हैं, कोई भी व्यक्ति, कोई भी इश्वर में आया हुआ, इश्वर के वही आपका धर्म है, किसी से पूछा जाए भैई, किसी भी मनुष्य से पूछो तुम्हारा धर्म क्या है, सर्व भूत हितरता, यही धर्म है, संसार के जितने प्राणी है, उसमेरी तरह है, मैं मनुष्य हूँ तो आप मनुष्य है, अब आपने इसमें मनुष्य मनुष्य में भेद कर दिया है या धर्म है आपने जैसे ही दृष्टी दृट पूर्ण की आप साउधान हो जाएगे दृट कर सकते हैं आपको दृट करना चाहिए क्योंकि आप कैसा पसंद करते हैं क्या मानते हैं आपके सुभाव आपकी मना इस्थिति अलग अलग होगी लेकिन मन मे जब विच्छेप आप उत्पन्न कर लें माया का आवरन बढ़ जाए मैल आजाए मन में पाखंड की सत्ता बन जाए आपने एक नया नियम निकाल दिया एक नई स्रिष्टी एक नया नया प्रवर्तन शुरू कर दिया आप अधर्मी हो गए हैं आप मूल प्रकिती को जले हैं की करति मोचा लें ихोड़ या प्रकिती तक्रों प्रतिक ऑप प्रकितिव क्रतिवी प्रत्वी जाती है जैसे घाधर में बढ़ते हैं तो रुप धार्ण कर चानी गोः जिसमें तैंटिस करोल व्रूइवताओं का अभास ए जिसके रोम रोम में तीरत व'Tद्वान पूरी स्विष्टी को साथ मेलेके जाती है। भावार्त ही है। वो पहुंचती ही परमेश्वर के पास। मुझे बचाओ। क्यों वो प्रकिती का प्रतीक है। मूण प्रकिति का प्रतीक है। आपने प्रकिति को ब्रह्म से अलग कर दिया वो तो जडवत हो गयी conventions आपने शरीर को न श्वर मान लिया आपने अपने स्वार्थ में अपने आपको रंग लिया कि आप अपनी फोटो जगया ये लगाने लगए हैं आप बुलने लग गए मैं हूं भगवान तो आप भगवान हैं इसमें कोई असत्य बात थोड़ी कह रहे हैं आप अहम ब्रह्मास वेद कहता है लेकिन ये शरीर नहीं ये शरीर ब्रह्म नहीं है आपकी आत्मा ब्रह्म है प्रतिक चित में बैठा हुआ ब्रह्म है शरीवल इसी पत से चलो यही पत है अगर इससे बाहर चलोगे तो आप अधर्मी हो तो आप सबसे बड़े अधर्मी हो जाते हैं आपका विसलेशन सुनकर यहां मन में बड़ा एक ऐसा लगा जैसे कोई पर्दा हटा है वो सकता है बहुत सारे लोग इस अनुगूती से गुजर रहे हो तो मैं स्वायम को भी शामिल करके यह प्रश्णा के सामने कह रहा हूं कि जैसा मुझे प्रतीत हो रहा है माफ किजेगा मैं अग्यानी है हम में से अधिकांश लोग तो फिर धर्म के रास्ते पर प्रतीत होते हैं है नहीं देखिए मैं तो यह भी चिंतन करूं कि अगर आ अगर आप कर रहे हैं तो आप धर्म जब धर्म में तो आप धर्म होंगे तो आपको अधर्म हो तो अधर्मी दिखे गही नहीं लेकिन यह इतनी विविदताओं का देश है, यहां इतनी परंपराएं हैं, इतने अनुष्ठान हैं, और इन सब के बीच में हमारे कुल हैं, हमें सिखाया गया है, लोकाचार है, पुष्टी मार्ग है, शेव अनुयाई हैं, कोई कह रहा है, इस तरह से उपासना करो, जो आप आपने कहा, मोटे तोर पर तो हम देखते हैं, हिंदू, मुस्लिम, सिख्षाई, लेकिन और नीचे आप जाते हैं, तो नाना प्रकार के पंथ हैं, नाना प्रकार की चीजें हैं, इन सब के बीच में तो ऐसा लग रहा है, हम सब भटकी रहें, आपने तो एक शब्द का उप प्रेनिति धर्मा, धर्म का स्वरूप यह है, राजा का भी धर्म है, राज धर्म है, प्रजा का भी धर्म है, प्रजा धर्म है, धर्म जो है, वो दर्शन और पंत की विशयवस्तु नहीं है, यह पंत हैं आपके जिनको आपने धारन कर लिया, पंत, यह संपरदाएं हैं ज दो प्रतक सब्दैं आप किसी संप्रदाय से जुड़ गये हैं तो आप जुड़ गये हैं उस संप्रदाय से बहुत अच्छी बात है उस संप्रदाय में आपको जीने का दर्शन धंग मिलेगा। कि आप विचार धारा से जुड़ गये तो आप एक रिधरीवाज परमपराओं से जुड़ गये आपने एक सवरूप बना लिया तो आप संप्रदाय में हो गये तिल्व के लोग अंदार लगा लेते हैं यह वैशनों हैं यह शेहहल हैं आपकी शेहली से आपके तृपूंद लगा रखाया आपने आपको पहचान लेते हैं आपके पहनाओं से पहचान लेते हैं आपको तो यह संप्रदाय के प्रतीक यह न करने के लिए चलना कहा है? ह। आपको सनातन पत्पर सनतन पत歹 पर ःथ deze cleaningbirane आपके जीवन का मूल उद्देश400 के जीवन कै इतना भूला believe लुटी भर शबन देगा जीवन क्या है एक आपने जन मिलिया और मृित्व की और बढ़ने का जो ढग है उसमें अपने आपको परिपूर करते हुए चले वो सब कारे करते चले अपने आपको एक मनुष में आपने जन्म लिया है पैदा हुए आप मानाओ है अपने आत्मान भूति आपको करनी है यह मूल धारणा है दोसरा आपने उन आक एकता है संपून स्रिष्टि में विष्व में विविद्वा को यह पता है कि इन सारे बीच में आपने दिखा न लोगों को पिलाने के लिए कि शरीर को शक्तिसाली बनाने पुष्ट बनाने शरीर के रख रखाव के लिए लाना प्रकार के भोग हम ग्रहन करते हैं लेकिन अंतर्मन किस से पुष्ट होता है अंतर्मन विश्वास अम्रित पीता है और विश्वास अम्रित पीता है और विश्वास अम्रित का नाम ही आन परमानंद है उसको प्राप्त को एक लग जाता है कोई है मेरे साथ मैं पुत्र हूं किसी का जो जगत को देखता है वो मुझे देखता है तो आप जो तुलसी तो कहते हैं को जाने को जई हैं जंपूर को सुरुपूर परधाम को तुलसी बहुत भलो लागे जग जीवन राम वो लाम को अब किसी के सामने राम का नाम ले दीजिए तो उसके दिमाग में एक वो तस्वीर आजाएगी कि राम किसी विस्ष्ट संपरदाय के हैं तो पुरुषत्म है आप कहते ही उनका पूरा नाम है मर्यादा पुरुषत्म राम वो पुरुष जो आपको संपूर के लीए अकर्शित करते हैं बहने आपको बताया था आपके माताफिता, आपके गृू, आपके संथ और आपकी सद्धा यह मिलकर ईश्वर बनते हैं यही है ऊच्वर, इन सब को मिला दिजिए तो यह शडगुन मिलकर छिजे की मेरी वी रूम कर वरुब बन जाते हैं तो नित्व तो वो आतारी पुर्य आपको भी गत्म हम हैं। जिसके आधार पर अधरिश्ष सत्ता को सुन्य में जागृत पाते हैं। जब आधार पर कहीं से आप प्रणा प्राट करते हैं। तो जब आपके चिंतन में यह संकुछन आ जाये तो आप अधर्म के रास्ते में देखिए पाप पुंड यह अलग बात हो यह तो आपके कर्मों का फल है बिलकुल सब्सक्राइब लेकिन धर्म आपका आचरन है तो जो आचरन नहीं कदाचरन पर है वो अधर्मी है जो सदाच यहां शुक घंट में करते हैं यह उनका रूपांत्रन अपने शब्दों बेग जाते हैं फिर वो शंतों की गुरू की कही हुई वानी पर भी बड़े आनंद से उत्देश देते हुई कहते हैं यहां चूक गैत उन्सी दास यह लिए बड़ी गुडबात कहीए ब्यास जी ने मतलब जो मैं कह रहा हूं वही गुड़ता को परिभास्टित कर रहा हूं जो तुम समझ रहे वह गुड़ता नहीं है प्रस्ण यह हैं कितने सहज रहते हैं तो प्रकृतित पत्व की अराधना जहां पर नहीं है वहाँ अधर्में जहां प्रकृति की प्णाप्योंग भारत्य देश लगा लेते हैं वह भारत्यों देश की बात कर रहा है एध कि इस संपूर्ण मृत्य लोग का नामने भारत वर्ष मैं वर्ष की बात कर रहा हूं। वर्षी का मतलब देश नहीं हैं। आप भारत देश में है। ये विश्व धरा भारत वर्ष है झाल एक अल अरथ ही होता है सहज यूग ... भरत का एक अर्थ होता है, भक्त तो होता ही होता है, परम भक्त तो होता ही होता है, सहज योग, तो अगर आप सहिष्णु नहीं है, तो आप अधर्मी है, सहिष्णु का आर्थ ही है, सर्वभूत हित्रिता, तो जब भी कोई कहे, कि मैं जिस पर पत पर हूँ, यही परम धर्म बाकी सब पत्वेकार हैं तो ऐसी बात कभी भी उपर वाले ने नहीं कहीं है यह नीचे वाले ने बना लिया है कहीं ने कहीं से इसको आप च्छद्म पाखंड और विधर्म माल लेजिए क्योंकि ऊपर वाला तो कहता है संसार में जितने भी लोग हैं मेरी संतान है आप उनको बहुत गहरा चिंतन मन में मुझे लगता है देखने वालों के मन में की सनातन परंपरा कितनी अदो बहुत बात है, राह पकड़तू एक चला चल, बंदिर मस्जिद बैर कराते हैं, मेल कराती मधुशाला, अब ये मधुशाला, वो मधुशाला तो है नहीं, ये मधुशाला तो एकात्मीश्वर की राह है, अब ये हमारा ग्यान, माफ कीजेगा, वही अधर्म के रास्ते पर चला गया, ग्यान कौन सा? जो कहीं स्वार्थ से प्रेरित रहा, जिसने ये कहा, जैसा प्रोफेसर गुश्वामी ने बहुत सुन्दर शब्दों में, बहुत सुन्दर चिंतन के साथ हमें समझाया कि मेरा ध जिस राह पर चल रहा हूँ, जिस इश्वर की राह पर चल रहा हूँ, मेरा इश्वर, इश्वर भी मेरा हो गया, तो मेरे इश्वर को तुम अगर नहीं मानते हो, तुम ठीक रास्ते पर नहीं, जी, आप तो ये चिंतन कर रहे हैं, मेरा इश्वर, तेरा इश्वर तो अप तो प्रतिक जात ने उन भक्तों को अपनी व्यक्तिकत संपत्ति समझ ली है परमात्मा सबकी संपत्ति है भक्त भगवान के हैं ग्रस्वामीजीद में वही चिंतन कर रहा हूं कि आखिर हमारी शिक्षा हमारी दृष्टी हमारी सोच किस तरह से नहित स्वार्थों के जाल में आगे बढ़ती रही और उसकी वज़े से कितना इस प्रिश्वी को हमने कश्टकर बना दिया है कि कश्टों से भरा बना दिया शरत जी में एक बात आपको और को भगवान स्रीकृष्ण ने सुला कलाओं के साथ उत्रण लिया है सनात्तन धर्म में कोई संदेश वहाग नही वैसे ही करते हैं जैसे आप कर रहे हैं वैसे ही कस्टों को भोगते हैं जैसे आप भोग रहे हैं और उसमें जीवन सेली का विकास करके बताते हैं कि कैसे नर से नारायन होते हैं वो इस स्वरूप को दर्साते हैं वो किसी ऐसे चमतकार को दिखाते हुए नहीं चलते हैं उन प्रकिती वेथित होकर उनके पास मौसती है और प्रकिती की सत्ता & पूणुता, खत्रे में और प्रकिती की सत्त, theor कাत्पक्रमल जाती है। तब आप वह एक समक्र सुरूप से संसार चक्र २ेकर कने आते हैं। लेकिन जब वो आते हैं तो ऐसा नहीं होता कि वू आ गए और इस संदेश हो गया कि वो आ चुके है और सब लोग उनको अंग्रेजी का शबध है फालो करने लग जाते हैं ऐसा नहीं होता। जो भी सद कर्म कर रहा है वे इश्वारंस है और वेश्वरंस में दिव्यान्स हो गया इश्वरंस तो प्रतिक जी कुछ इनमें दिव्यांस का अनुसरन कर यह अ апनीया तो कहा आपको पत नहीं दिख रहा है ना तो आप उस पत से चलें जिस पत पत से महापुरुष गएं पुरुष नहीं महापुरुष गएं अर्थाज जिनों ने सर्व भूत हितर अथा को स्रिष्टी में आधार बनाया है। सम्मेलन में इतनी शद्धा से भरी ध्वनी पूरी दुनिया ने सुनी और क्यों असी के आरंब में भारत का जब एक दार्शनिक पश्चिम पहुंचता है और उस पर नाना प्रतार के आरोप लगते हैं और वो दो दर्जन से जादा देशों में उसका चार्टर प्लेन घूमत पकड़ लेगा वो पूरप का दर्शन किसी दार्शनिक में वह बात है मैं इससे खंडन या इसके समर्थन में कुछ नहीं कह रहा हूं सम्मोहन उस चिंतन दर्शन में है जो मुक्त करता है जो बांधता नहीं है जो कहता नहीं है कि इसी पर चलो यहीं से पहुंचोंगे मोक के बाकी धर्म भी ऐसा करते हैं सब धर्मों का सार एक है जी एक सार केवल चंतन जायतान रख लें है इश्वर धर्म संस्थापन के लिए मनुष्य को बेचता है और इश्वर मनुष्य के संपून जीवन काल के उपरां जितना भी सुनिश्य थे उसे बुला लेता है अब आ अब आप गड़ाते हैं जलाते हैं बहाते हैं यह उसको किस वरूप में देखते हैं यह आपकी जड़ता की प्रतिवेवार लेकिन उस वेवहार को यह दिया अपने धर्म मान लिया तो आप विधर्मी नहीं और कितना हमारा भी पाखंड है शमा कीजेगा कि हम शरीर के बाह वह बोध है तो वह शरीर के भीतर का नहीं है कि रक्त तो लाल सभी का है ना सिर्फ कश्मीर से कञ्या कुमारी बल की पूरे ब्रहम हंड में जितना भी यह संसार विस्तृत है रदय का आकार एक ही जैसा है किड्नी एक ही तरह की है लिवर एक ही तरह का है चलने सोचने बैठ उठने उठने की प्रणाली एक ही तरह की है सिर्फ आर्थिक और जो भोगौलिक द्रिश्टी है कि कहीं बर्फ जादा गिरती है तो वहां स्किन का रंग लग हो गया कहीं गर्मी अधिक है तो वहां तवचा का रंग दूसरा हो गया तो हमने विभेद गड़ लिये कोई और यह मनुश्री की आज की नहीं जब से उसने बुद्धिमानी का स्वांग भरा है तभी से उसका ये तथा कथित विधर्म है बरहाल इस पर फिर कभी और विस्त्रिश चर्चा होगे आनत आ गया प्रणाम करता हूं को स्वामी जी अगले एपिसोड में एक और विशह ले ये प्राइब टूसी है और बिस्त्रिश चर्चाम करता हूं कि एले विटियां से फ़िधरने का स्वानी के पर ये तो Christmas